उन्नाव गैंगरेप मामले में परिवार की मौत या फिर साजिश या फिर हादसा है क्या पूरा मामला? मगर विपक्ष पार्लियामेंट में सरकार से जवाब की मांग कर रहा है। amitshah से इस वक्त जवाब मांगा जा रहा है और पार्लियामेंट में हंगामा भी चल रहा है। एक तरफ राज्यसभा में तीन तलाक पर आज सरकार ने बिल पेश किया, उस पर हंगामा तो जारी है, मगर इस बीच में जहां पर एक तरफ इस पूरे मामले को लेकर के हंगामा है, आखिर इस पूरे में मामले के तह में है क्या? क्या amitshah इस पूरे मामले पर जवाब देंगे? मगर इस बीच में जो मौतें हुई हैं गैंगरेप पीड़िता के परिवार वालों की, जिसमें चाची और आ, मौसी की मौत हुई है और अब ट्रॉमा सेंटर में पीड़िता भर्ती है, जिससे मुलाकात करने के लिए akhileshyadav पहुंचे हुए हैं और अब से थोड़ी ही देर में माना ऐसा जा रहा है कि वहां कई सारे नेताओं का जमावड़ा लगने वाला है, क्योंकि सियासत भी इस पे काफी तेज हो चुकी है। ऐसे में आशिमा, अपडेट क्या आ रही है?
आ, बिल्कुल जब्बार, इस पूरे मामले ने तूल पकड़ लिया है और जो राजनीतिक जो नेता हैं वो लगातार मौके पर पीड़ित परिवार और पीड़िता से मिलने के लिए पहुंच रहे हैं। akhileshyadav अस्पताल पहुंचे हैं, जहां पर उनकी तरफ से पीड़ित और पीड़ित परिवार की तरफ से मुलाकात जो है वो की गई है। और इसमें अपडेट ये भी सामने आ रहा है कि जो डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा हैं वो भी मौके पर पहुंचे हैं और उन्होंने पीड़ित और पीड़ित परिवार से मुलाकात की है। वहीं अगर akhileshyadav की बात करें तो उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि वो पीड़ित परिवार के साथ खड़े हैं और उन्होंने ये भी साफ तौर पर कहा कि yogi सरकार और मोदी सरकार को कहीं ना कहीं इस पे संवेदनशीलता जो है वो दिखानी चाहिए।
मगर इस पूरे मामले में कांग्रेस पार्टी खासतौर पर priyankagandhi जिस तरीके से घेर रही है पीएम मोदी को लेकर के सीएम yogi को।
जी, पीएम मोदी को तो घेरी। आपको मैं एक priyankagandhi का ट्विटर अकाउंट दिखाना चाहूंगी। हैशटैग bjp सैक senger, ये ट्विटर पर ट्रेंड कर रहा है। उन्होंने पीएम से डायरेक्ट कई, कई सवाल पूछे हैं और खासतौर पे priyankagandhi ने ये कहा है कि हम ऐसे लोगों को क्यों इतना ज़्यादा सपोर्ट करते हैं और पीड़िता को उसकी जीवन की लड़ाई लड़ने के लिए हम उन्हें अकेले छोड़।
जाहिर तौर पर और उन तमाम चीजों के बीच में एक बड़ा सवाल यह है कि भारतीय जनता पार्टी ने, जो कि चाल चलित चलित और चेहरे की बात करती है, अब तक kuldeepsinghsenger को पार्टी से हटाया नहीं है और यही एक वजह है जिसको लेकर के पीएम मोदी को निशाने पर लिया जा रहा है, सीएम yogi को निशाने पर लिया जा रहा है। मगर कहा यह जा रहा है कि यूपी के गृह सचिव अब नए शख्स आ रहे हैं, कौन है वो?
अवनीश अवस्थी हो सकते हैं यूपी के अगले प्रमुख सचिव गृह। मतलब लॉ लॉ एंड ऑर्डर को लेकर के यूपी में बहुत मतलब सवाल उठ रहे हैं। पहले सोनभद्र हो गया, फिर अब उन्नाव रेप केस मामला हो गया, तो yogi सरकार इसको लेकर के बहुत संजीदा है कि।
और हालांकि R9 टीवी को मिली जानकारी के मुताबिक अब गृह सचिव के तौर पर दूसरा चेहरा आ रहा, मगर इन तमाम चीजों के बीच में बड़ा सवाल यह है कि क्या भारतीय जनता पार्टी kuldeepsinghsenger को पार्टी से निष्कासित करेगी, क्योंकि 2017 का यह मामला है, 2017 से लेकर के अब तक इस पूरे मामले पर ट्रायल तक शुरू नहीं हुआ है। सीबीआई ने 4 केसेस दर्ज किए मगर ट्रायल की शुरुआत अभी नहीं हुई। मगर इस हादसे के बाद में kuldeepsinghsenger के खिलाफ में 302 के धारा के साथ साथ में कई सारी धाराओं में मुकदमा भी दर्ज किया गया है। सवाल यह है कि क्या पार्लियामेंट में amitshah जवाब देंगे? क्या kuldeepsinghsenger को पार्टी से निष्कासित किया जाएगा? क्या उन्नाव गैंगरेप पीड़िता और उसके परिवार को इंसाफ मिल पाएगा? इंतजार है और हम भी इंतजार कर रहे हैं। R9 आपको पल पल की रिपोर्ट दिखाता रहेगा।